तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung की जो लॉक स्क्रीन होती है दोस्तों, उसके अंदर नए वॉलपेपर को एड ऑन किया गया है, या फिर बोल सकते हैं नए वॉलपेपर को अपडेट कर दिया गया है। तो ये जो नए वॉलपेपर क्या है और कैसे आप उसको इनेबल कर पाएंगे, तो और कैसे उसको अपडेट भी कर पाएंगे, तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH. तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, नौ नए वॉलपेपर एड ऑन किए गए हैं। यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरीज हैं, कुछ कैटेगरीज मैंने यहाँ पर इनेबल कर रखी हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर हर बार आपको बिल्कुल लेटेस्ट वॉलपेपर मिल रहे हैं, जो कि पहले अगर आपने dynamic lock screen लगाया होगा वो आपको नहीं दिखते थे। यहाँ पर फुली अपडेटेड किए गए। ये आज ही के दिन अपडेट हुए हैं, इसलिए मैं आपको आज ही बता रहा हूँ। ये आपके पास शायद हो सकता है नहीं दिखें क्योंकि लेटेस्ट ही अपडेटेड है। तो उसको पहले आप अपडेट करना पड़ेगा आपको dynamic lock screen को, तब जाके आपको ये दिखेंगे। तो आप देख रहे होंगे हर बार जितनी बार भी मैं मोबाइल को लॉक करूंगा उतनी बार भी यहाँ पर अच्छे अच्छे वॉलपेपर आ रहे हैं। या फिर अगर आप यहाँ स्वाइप करके देखेंगे तो आपको दिख रहा होगा बिल्कुल लेटेस्ट यहाँ पर वॉलपेपर को एड ऑन किया गया। आप देख रहे होंगे सभी आपको लेटेस्ट दिख रहे होंगे, कोई भी यहाँ पर पुराना वॉलपेपर नहीं दिख रहा होगा। इसलिए कुछ कैटेगरीज हैं और भी बहुत सारी कैटेगरीज में आपको नए नए वॉलपेपर अपडेट किए गए हैं। तो उसको कैसे इनेबल करना है पहले तो वो बता दूं। उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ पर सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर dynamic lock screen पे। उसके लिए जाने के लिए आपको जाना है यहाँ पर वॉलपेपर में, या फिर लॉक स्क्रीन में जा सकते हैं। लॉक स्क्रीन में जाने के बाद यहाँ जाना है वॉलपेपर सर्विस पे, यहाँ पर dynamic lock screen पे। यहाँ पर आप जाएंगे तो आप देखेंगे मैंने यहाँ पर कुछ कैटेगरीज लगा रखी हैं। अगर मैं दूसरी कैटेगरीज भी लगाऊंगा तो आप देखेंगे वहां पर भी नए वॉलपेपर को अपडेट किया गया होगा। तो उसको भी मैं कर लेता हूँ एड ऑन। फाइनली ये लग चुके हैं। अब क्या होगा, जब भी मैं अब दोबारा फिर लॉक इस लॉक लगाऊंगा तो आप देखेंगे आपको फिर यहाँ पर लेटेस्ट दिख रहे हैं। जो पहले होते थे उससे बिल्कुल हट के दिख रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया ये आज ही के दिन अपडेट हुए हैं। बहुत ही शानदार एक्सक्लूसिव wallpapers हैं जो कि samsung की तरफ से ही रोल आउट किया गया है, ये और कोई थर्ड पार्टी ऐप से नहीं किए हुए हैं। आप देख रहे होंगे यहाँ नीचे आपको नाम भी दिख जाता है क्या चीज़ है, जैसे लिखा हुआ है टैबी कैट, यहाँ पर आ जाएगा एट्रिक्स फॉक्स, जो भी चीज़ है वहाँ पर आपको नीचे नाम भी दिख के दिख रहा होगा। तो ये तो हो गए wallpapers. अब इसको, इसको अपडेट कैसे करते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे अगर आप वाईफाई वाईफाई यूज़ करेंगे तो आपको दिख जाएगा automatic updating dynamic lock screen with new wallpaper. आपको दिख रहा होगा ये आज मेरे पास सुबह नौ बजे ही अपडेट हुआ है। मतलब आप वाईफाई से कनेक्ट होंगे तो ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। अगर आप वाईफाई यूज़ नहीं करते तो आपको इसको अपडेट करना होगा। उसको अपडेट करने के लिए आपको जाना होगा सेटिंग पे, वापस यहीं पर लॉक स्क्रीन पे, यहाँ पर जाना होगा dynamic lock screen पे, और यहाँ पर यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या होगा, डायनामिक यूजिंग जो लिखा है डाउनलोड यूजिंग मोबाइल डाटा, आपको उसको इनेबल कर देना है और ऑटो अपडेट्स को भी इनेबल कर देना है। उसके बाद यहाँ थ्री डॉट्स पे जाएंगे तो यहाँ पर कुछ नहीं करना, अब ये ऑटोमेटिक आपका इनेबल हो जाएगा आपके मोबाइल के नेट के हिसाब से ही। तो लेटेस्ट हो सकता है अभी हो जाए या थोड़ी देर बाद भी हो जाए। तो जो वॉलपेपर मैंने आपको बता रहा हूँ ये सब आपको वहां पर मिल जाएंगे। तो कह सकते हैं यही नए अपडेट्स और यहाँ पर नए नए वॉलपेपर को एड ऑन किया गया है। अगर आप यहाँ पर कैटेगरीज चेंज भी करेंगे तो लाइक अब मैं यहाँ स्पेशल कैटेगरीज में डाल दूंगा, तो आप यहाँ पर सभी कैटेगरीज में वॉलपेपर को अपडेट किया जाता है। ऐसा नहीं कि एक आध कैटेगरीज में होता है, कोई भी अपडेट आता है या कोई भी जैसे डायनामिक लॉक का आपको मैंने दिखाया अपडेट आया है, तो उसके अंदर जितने भी यहाँ पर कैटेगरीज हैं सबके wallpapers को अपडेट किया होगा। आप देखेंगे जितनी बार भी आप देखेंगे उतनी बार आपको अलग ही दिखेगा।
जैसा कि मैंने यहाँ पर एक नई और जोड़ी है तो यहाँ पर आपको उसका भी दिख जाएगा। तो ओवरऑल दोस्तों ये मस्त दिया गया है। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आएगी। ऐसे ही नए अपडेट के लिए मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलना और साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें और अगर आपको लगता है उसमें मेरी कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि मैं जैसी नई वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले अपडेट मिले। तो thank you दोस्तों।